सो हेलो एवरीवन, आप सभी दोस्तों का स्वागत करते हैं एक और नए इंपॉर्टेंट वीडियो में। सो इस वीडियो में बात करने वाले हैं dreamfolk services IPO के रिलेटेड। इस आईपीओ के रिलेटेड हम लोग बात करें तो अब यहाँ पे आपने इस आईपीओ में कल के डेट में अप्लाई कर दिया है, तो अब आने वाले समय में जो इवेंट होने वाली है उस इवेंट के रिलेटेड बात करने वाले हैं। यहाँ पे अलॉटमेंट स्टेटस कैसे, कब और किस डेट को आपको देखने को मिलेगी, साथ ही यहाँ पे जो grey market premium latest update किया गया है वो कितने परसेंट प्रीमियम पे ट्रेड करे, लिस्टिंग प्राइस कितनी हो सकती है और एक लॉट पे कितने प्रॉफिट देखने को मिले, इन सभी पॉइंट्स को इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। सो वीडियो को इन तक देखिएगा ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। इसी तरीके के रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन के लिए आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। बात करें यहाँ पे इसके फर्स्ट ऑफ ऑल आज के डेट में ग्रे मार्केट प्रीमियम के रिलेटेड, तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त आज के डेट में जो ग्रे मार्केट प्रीमियम मॉर्निंग में अपडेट की गई है उसकी यदि हम बात करते हैं तो यहाँ पे एट्टी रुपीज़ पे आपको ग्रे मार्केट प्रीमियम देखने को मिल रही है। लेकिन अकॉर्डिंग टू सोर्स की बात करें तो यहाँ पे इसकी ग्रे मार्केट प्रीमियम अभी भी पूरे वॉलेटिलिटी वर्ल्ड वाइड मार्केट में देखने को मिल रही है, लेकिन अभी भी इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम 122 पर कारोबार करती हुई देखने को मिल रही है। जिसके अकॉर्डिंग हम लोग बात करें लिस्टिंग प्राइस कितनी हो सकती है तो यहाँ पे चार सौ अड़तालीस रुपये का लिस्टिंग प्राइस देखने को मिल सकती है और साढ़े सैंतीस परसेंट की लिस्टिंग गेन मिलने की पॉसिबिलिटी और चांस आज के ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग देखने को मिल रहा है। वैसे देखा जाए तो यहाँ पे पाँच हज़ार छः सौ बारह रुपये का प्रॉफिट एक लॉट पे पंद्रह हज़ार के इन्वेस्टमेंट पे आपको देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी बेहतरीन ग्रे मार्केट प्रीमियम अभी के अकॉर्डिंग देखने को मिल रही है। वैसे मंडे के दिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि इस तरीके के मार्केट कंडीशन जो क्रिएट हुई है वर्ल्ड वाइड वो क्या इंडियन मार्केट कंटिन्यू कर पाती है या इंडियन मार्केट सर्वाइव कर पाती है, किस तरीके से कैसे पॉजिटिव या निगेटिव ट्रेंड बन पाती है, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और फैक्टर रहेगी ग्रे मार्केट प्रीमियम के इम्पैक्ट डालने के लिए। वैसे देखा जाए तो यहाँ पे इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम अभी तक जो अपडेट मिलते हुए देखने को मिला है वो काफ़ी बेहतरीन ग्रे मार्केट प्रीमियम देखने को मिले। यदि आपको इस आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाती है तो काफ़ी अच्छे लिस्टिंग एंड मिलने की पॉसिबिलिटी और चांस बन रही है। और ऐसे देखा जाए तो जिन्होंने तीन सौ छब्बीस रुपया कट प्राइस पर जिन्होंने अप्लाई किया होगा उन्हें इस आईपीओ में अलॉटमेंट मिलते हुए देखने को मिलेंगी, क्योंकि ओवर सब्सक्रिप्शन हो चुकी है काफ़ी अच्छे खासे रिटेलर्स पोर्शन में तैंतालीस टाइम्स यानी कि तैंतालीस गुना आईपीओ सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला है। जिसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो परसेंटेज वाइज दो परसेंट यदि आपने एक लॉट अप्लाई इस आईपीओ में किया है तो दो परसेंट मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी आपको बन रही है। और साथ ही साथ यदि आपने अप्लाई किया है तो तैंतालीस लॉट में से एक लॉट यानी कि तैंतालीस एप्लीकेशन में से एक एप्लीकेशन को यहाँ पे अलॉटमेंट मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी बन रही है। ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी बेहतरीन जो अलॉटमेंट मिलते हुए देखने को मिल जाए तो आपको लिस्टिंग मिलते हुए देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे dreamfolk services IPO के इवेंट के रिलेटेड हम लोग बात करें तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त को आईपीओ ओपन हुई थी, ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त अगस्त कल लास्ट डेट था इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए। और अब आने वाले समय में फर्स्ट ऑफ सितंबर यानी कि फर्स्ट ऑफ सितंबर को आपको अलॉटमेंट मिला है या नहीं मिली है, इसकी जानकारी आपको मिलते हुए देखने को मिल जाएंगे। वैसे इस आईपीओ में यदि आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो सेकेंड ऑफ सितंबर को पैसे आपके रिफंड कर दिए जाएंगे। फिफ्थ ऑफ सितंबर को आपके डीमैट अकाउंट में शेयर को क्रेडिट कर दिए जाएंगे और सिक्स्थ ऑफ सितंबर को यह company B S C N S E दोनों जगह पर लिस्ट होते हुए देखने को मिलेगा। वैसे देखा जाए तो यहाँ पे सिक्स्थ ऑफ सितंबर जो कि इंपॉर्टेंट डेट रहने वाली है और फर्स्ट ऑफ सितंबर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट रहने वाला है। जिन्होंने इस आईपीओ में अप्लाई किया या जो इन अप्लाई नहीं कर पाए और आने वाले समय में इसमें बाइंग करना चाहते हैं तो उनके लिए six of September important date रहेगी। वैसे अलॉटमेंट स्टेटस इसके कौन से रजिस्ट्रार के साइट पर आप देख सकते हैं तो इसके जो रजिस्ट्रार साइट आपको देखने को मिल रही है लिंक इन टाइम इसके मेन रजिस्ट्रार साइट है जो कि आपको यहीं पे अलॉटमेंट स्टेटस इसके दिखना स्टार्ट होगा। फर्स्ट ऑफ सितंबर इसके अलॉटमेंट स्टेटस डेट रखा गया हुआ है। जैसे ही आपको अलॉटमेंट स्टेटस के रिलेटेड कोई भी अपडेट आती है first of all Telegram channel पर आपको अपडेट कर दिए जाते हैं, तो वहाँ पर जुड़े रहिएगा ताकि आपको अपडेटेड वीडियो मिलते रहे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है। वैसे देखा जाए तो यहाँ पे कैसे और किस तरीके से जो आपको अलॉटमेंट स्टेटस चेक कर सकते हो, जो नए दोस्त जुड़े हैं उनको एक बार बताते चलूँ तो यहाँ पे लिंक इन टाइम पे विजिट करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अलॉटमेंट स्टेटस लिंक करके दिया गया हुआ है। उस लिंक पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा इस तरीके के इंटरफेस वाले साइट पे आप विजिट करिएगा और जैसे ही विजिट करते हैं company name select company name करनी है तो यहाँ पे सिरमा S C X technology limited देखने को मिलेगी। जैसे ही यहाँ पे जो फर्स्ट ऑफ सितंबर डेट रखी गई हुई है उसी डेट को यदि आपको दिखना स्टार्ट हो जाती है कि यहाँ पे जो कंपनी ड्रीम फॉक्स लिमिटेड, तो समझिए अलॉटमेंट स्टेटस आ चुका है। देन यहाँ पे कंपनी नेम है जैसे सिरमा S G X technology limited हमने सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद पैन सेलेक्ट करना है और पैन नंबर आप अपने इंटर कर सकते हैं। उसके बाद सबमिट पर क्लिक कीजिएगा तो आपको अलॉटमेंट स्टेटस दिख जाएगा कि अलॉटमेंट आपको मिला है या नहीं मिला है। वैसे इसके रिलेटेड आने वाले समय में day by day updated करे मार्केट प्रीमियम से रिलेटेड अपडेट आपको मिलते रहेंगे। वैसे देखा जाए इस आईपीओ के सब्सक्रिप्शन डाटा को, तो सब्सक्रिप्शन डाटा में जो आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट्स देखने को मिली है वो काफ़ी बेहतरीन क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की तरफ से देखी गई है। यदि देखा जाए तो यदि इस कंपनी में और मार्केट कंडीशन यदि निगेटिव भी हो जाती है तो यहाँ पे आने वाले समय में जो फिर से जो रिवर्सल साइन होगी वो जल्द से जल्द देखना स्टार्ट हो जाएगी जब मार्केट कंडीशन आपको अच्छे होते हुए देखने को मिल जाएंगे। तो क्योंकि क्यू आई बी के द्वारा जो इन्वेस्टमेंट किया गया, जो एप्लीकेशन आई है वो एच एन आई से भी ज़्यादा आते हुए देखने को मिला है। क्यू आई बी के जो भी परचेंस आपको किसी भी कंपनी में देखने को मिलती है और अच्छे परचेंस होने की वजह से उस सभी कंपनियों में आपको अच्छे अपमूव देखने को मिल जाते हैं इन शॉर्ट टाइम में भी और लॉन्ग टाइम में भी। शॉर्ट टाइम में यदि मार्केट कंडीशन अच्छी रहेगी तो आपको काफ़ी काफ़ी अच्छे लिस्टिंग मिलते हुए देखने को मिल जाएंगे, नहीं तो थोड़ी सी मार्केट कंडीशन अच्छी नहीं रही तो प्रेशर में देखने को मिले। उसके बाद एक अच्छे मोमेंटम मार्केट जैसे ही पकड़ेगी उसके साथ इस कंपनी की भी शेयर प्राइस आपको अच्छे मोमेंटम में देखने को मिल जाएंगे। तो ओवरऑल जिस तरीके की सब्सक्रिप्शन डाटा देखने को मिली है उसके अकॉर्डिंग काफ़ी बेहतरीन सब्सक्रिप्शन फिगर इस आईपीओ में देखी गई है, क्योंकि रिटेलर्स की तरफ से भी साढ़े तैंतालीस गुना आईपीओ सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला है, जो कि परसेंटेज वाइज पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं किस तरीके से आपको इस आईपीओ में अलॉटमेंट मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी बन रही है। वैसे आपने इस आईपीओ में एक लॉट अप्लाई किया या प्रत्येक फैमिली मेम्बर्स के डीमेट अकाउंट से एक एक लॉट अप्लाई किया, कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं ताकि एक ओवरव्यू मुझे भी मिल पाए और दोस्तों को भी एक ओवरव्यू मिल पाएगा, ताकि उनको भी आने वाले समय में जो कई सारे आईपीओ लाइनअप में आने के लिए उनके रिलेटेड उनको भी अपडेट मिलते रहेंगे, ताकि आने वाले समय में वो भी अपने डिसीजन सही से ले सके। वैसे अभी तक आपने डीमेट अकाउंट ओपन नहीं करवाए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में Upstox का लिंक दिया है, वहाँ से डीमेट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं और आने वाले अच्छे आईपीओ में अप्लाई करके अलॉटमेंट चांस को बढ़ा सकते हैं। कंपनी के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो कंपनी के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में आप सभी ने यहाँ पे एक जो बात नोट किए होंगे कि यहाँ पे जो इसके इशू साइज रखा गया हुआ था 562 करोड़ और इसमें जो 10% ही रिटेलर्स के लिए रिजर्व रखा गया हुआ था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो लगातार तीन साल के देखा जाए तो प्रॉफिटेबिलिटी में कंपनी 2021 में लॉस रिपोर्ट करते हुए देखने को मिली। तो यहाँ पे कोई भी कंपनी लगातार तीन साल तक लॉस या आपको प्रॉफिट देखने को मिलती है और बीच में कोई साल लॉस में आ जाती है, तो यहाँ पे सेबी की रूल है कि आप 10% से ज़्यादा रिटेलर्स के लिए रिजर्व नहीं रख सकते। तो इसी कारण से 500 जो बासठ करोड़ का इशू साइज़ था उसमें 10% सिर्फ और सिर्फ रिटेलर्स के लिए रिजर्व रखा गया हुआ था और और 75% की बात करें तो क्यूआईबी के लिए, और देखा जाए तो यहाँ पे 15% एच एन आई के लिए रिजर्व रखा गया हुआ था। तो ओवरऑल जिस तरीके की 56 करोड़ का यहाँ पे रखा गया हुआ था इसके इशू साइज़ के अप्लीकेशन के लिए रिटेलर्स के लिए, तो रिटेलर्स ने काफ़ी अच्छे खासे एग्रेसिवली इस आईपीओ में अप्लाई किए हैं और आने वाले समय में अच्छे लिस्टिंग गेन के भी फायदा उठाते हुए देखने को मिल जाएंगे जिन्हें भी इस आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाता है उनके लिए। वैसे आने वाले समय में कई सारी जो इंपॉर्टेंट आईपीओ है उसके रिलेटेड अपडेटेड वीडियो इस चैनल पर मिलते रहेंगे। वैसे अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले समय में फर्दर अपडेट मिलते रहे। वैसे इसके रिलेटेड कोई भी ग्रे मार्केट प्रीमियम से रिलेटेड आपको अपडेट शाम तक आती है तो आपको वीडियो के माध्यम से फर्स्ट ऑफ ऑल अपडेट कर दी जाएंगे। सो आई होप आपके लिए सारे इन्फॉर्मेशन यूजफुल है। कोई फर्दर डाउट क्वेरी है कमेंट सेक्शन पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का धन्यवाद।